Hey guys, hello, welcome back to my channel. Guys, आज के वीडियो में मैं आपके सारे queries related to vasmol clear up करूंगी। आज मैं अपने स्टूडियो में नहीं हूं, अपने घर में हूं एंड मैं ये शूट कर रही हूं क्योंकि रिसेंटली मुझे बहुत सारे comments, questions, queries related to vasmol receive हो रहे हैं। खास करके मैंने वासमोल के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बनाए थे, बहुत सारे आपके क्वेरी सॉल्व भी किए थे, लेकिन फिर भी आपके डाउट ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो आज मैं फिर से एक सेट ऑफ क्वेश्चंस लेकर आई हूँ जो आप ही ने मुझसे पूछा है। तो मैं इंडिविजुअली सबको रिप्लाई कर चुकी हूँ एंड करते करते मुझे ध्यान में आया कि सेम क्वेश्चन बहुत सारे लोग मुझसे पूछ रहे हैं, तो अच्छा ही होगा मैं एक वीडियो के थ्रू आप सबको एक ही बार में रिप्लाई कर दूँ। तो मैं एक एक क्वेश्चन उठाऊंगी एंड उसके बाद आंसर करूंगी रिलेटेड टू वासमोल। तो वासमोल को कैसे अप्लाई करना है एंड फुल डेमो मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पर बना के रखा है, वो आप मेरे आई बटन पर क्लिक करके चेक कर सकते हैं या फिर इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ दो तीन क्यू एन ए वीडियो भी बनाया था मैंने, इसके ऊपर प्रॉपर प्रोसेस समझाया था एंड कब कैसे इस्तेमाल करना है वो भी मैंने आपको बताया था। लेकिन फिर भी कुछ क्वेरीज शायद छूट गई होगी तो आज के वीडियो में कंप्लीट कर दूंगी मैं। तो बिना किसी देरी किए वीडियो में आगे बढ़ते हैं एंड लेट्स चेक कि what are your questions that you have asked and let me answer them. तो सबसे पहली बात यह है कि वासमोल को कैसे अप्लाई करना है, वो क्वेश्चन आपने बहुत बार पूछा है एंड वासमोल को कैसे अप्लाई करना है इसके ऊपर फुल्ली डेडिकेटेड वीडियो मैंने बना के रखा है विथ डेमो एंड एप्लीकेशन, तो वो वाला वीडियो आप ज़रूर से चेकआउट कर लेना, इससे आपको पता चल जाएगा कि कैसे अप्लाई करना है। अगर आपके बाल काले नहीं हो रहे हैं इसको लगाने के बाद, शायद आप कहीं पर प्रोसेस या फिर इंस्ट्रक्शन फॉलो नहीं कर रहे हो या फिर प्रॉपरली उसको अप्लाई नहीं कर रहे हो जिसकी वजह से आपके बाल काले नहीं हो पा रहे हैं, तो वो वाला वीडियो प्रॉपरली देख लेना, उससे आपको समझ आ जाएगा समझ आ जाएगा कि कैसे इस्तेमाल करनी है एंड यूज़ करने के बाद कैसा रिजल्ट आने वाला है। तो उसको फॉलो करके आप अपना वासमोल का एप्लीकेशन कर सकते हैं अपने बालों में। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि इसको कितने बार लगाना चाहिए महीने में या फिर हफ्ते में कितनी बार लगाना चाहिए। देखिए, मेरी माने तो वासमोल एक हेयर कलर है एंड एक hair colour max to max four weeks तक लास्ट करता है, यानी कि पूरा एक महीने लास्ट करता है अगर आप सिंगल एप्लीकेशन करते हैं तो। लेकिन मैं अपने सब्सक्राइबर्स को सजेस्ट करती हूँ कि आप महीने में दो बार लगाएं मैक्सिमम, यानी कि पंद्रह दिन में एक बार, तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। क्योंकि जो फोर वीक्स का टाइम होता है ना, उतनी देर तक हेयर कलर लास्ट तो कर जाता है, लेकिन धीरे धीरे बाल सफ़ेद होने लग जाते हैं, यानी कि जड़ से, जिनके भी जड़ से हेयर ग्रे हो रहे हैं, प्रीमेच्योर हेयर ग्रेइंग हो रहा है, वो तो हेयर कलर करते ही हैं एंड नेचुरल रेमेडीज भी फॉलो करते हैं and regular hair wash and hair oiling तो आप करते ही हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हेयर कलर जो है धीरे धीरे निकलता रहता है एंड फोर वीक्स तक आप जब जाएंगे तो देखना आधे बाल तो सफ़ेद होने ही लग गए हैं, यानी कि कलर छूट गया है। तो बेटर है आप महीने में इसे दो बार लगाएं, आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा एंड पूरे महीने तक आपके बाल काले रहेंगे।
थर्ड क्वेश्चन बहुत बार आया है कि vasmol जो है परमानेंट हेयर कलर करता है कि नहीं करता है। देखिए, परमानेंट बोल के कुछ भी नहीं होता है। जो भी मार्केट में बोलते हैं कि परमानेंट कलर है, परमानेंट हेयर कलर है, परमानेंट इन द सेंस वो मीन करना चाहते हैं कि ये वाला हेयर कलर लगाने से आपके बालों में मैक्स टू मैक्स एक महीने तक हेयर कलर टिकेगा। अब जो परमानेंट नहीं है, जो टेम्पोरेरी कलर नहीं है, वो क्या होता है कि हेयर कलर करते हैं, हेयर कलर हो जाता है, लेकिन हेयर वॉश करने के बाद वो तुरंत धुल जाता है। तो ये होता है temporary hair colour. And permanent ये होता है कि आपके बाल पूरे महीने तक काले रहेंगे, यानी कि कलर रहेंगे। जितना बार भी आप हेयर वॉश करें, ऑयलिंग करें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो धीरे धीरे फेड आउट होने लगता है। तो ऑलमोस्ट एक महीने लग जाता है परमानेंट हेयर कलर में। आप लोगों का परमानेंट यानी कि पूरा लाइफ टाइम तक आपके बाल काले हो जाएंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता है। एज के साथ साथ हमारे बालों में वो कलर फेड आउट होने लग जाते हैं। किसी के बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं तो उसको हम premature hair greying बोलते हैं। किसी के बाल डीले यानी कि देरी से सफ़ेद होते हैं तो वो हमारा एजिंग का प्रोसेस होता है। जैसे कि हमारी स्किन एज करने लग जाती है, वैसे बाल भी एज करने लग जाते हैं। वो सफ़ेद होना कॉमन बात है। premature hair greying एक कॉमन समस्या है आजकल एंड ये एक इशू है क्योंकि कम एज में ही सफ़ेद बाल दिखना एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। आप डॉक्टर को भी कंसल्ट कर सकते हैं, लेकिन तुरंत उसको छिपाने के लिए आपको हेयर कलर अप्लाई करना ही पड़ेगा। मैं vasmol को ज़्यादा ही ज़्यादा आपको दिखाती हूँ एंड सजेस्ट करती हूँ इसीलिए क्योंकि ये एक नेचुरल वे से आपके बाल काले करता है एंड इसके अंदर ऐसी कोई भी केमिकल्स नहीं है जो आपके बालों को हार्म करेगा। साथ ही साथ रिजल्ट में ये आपके बाल काले तो करेगा एंड आपके बाल को सिल्की एंड शाइनी बनाएगा। आपके हेयर फॉल में भी ये रुकावट लाता है। ठीक है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि क्या vasmol हेयर ग्रोथ में हेल्प करेगा, डैंड्रफ को हटाने में हेल्प करेगा। देखिए, एज सच मैं एक हेयर कलर से कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं रखती हूँ क्योंकि एक हेयर कलर का काम होता है बालों को काला रखना एंड उसका लॉन्जिविटी बढ़ाना, उसके अलावा ये और कोई काम नहीं करता है। लेकिन vasmol मुझे अलग से जो लगा वो है ये हेयर को शाइनी बनाता है एंड हेयर फॉल को रोकने में काफ़ी मदद करता है। लेकिन एज अ हेयर कलर ये आपके हेयर ग्रोथ में कुछ भी कंट्रीब्यूशन नहीं करता है। हाँ, आपके बालों को सिल्की स्मूथ रखने के लिए इसमें तीन ऑयल्स डाले गए हैं जो है आंवला, ऑलिव एंड हिबिस्कस भी है। सो ये आपके बालों को ओवरऑल नरिशमेंट या नरिश्ड रखने में हेल्प करता है। पार्लर से जब हेयर कलर करा के आते हो वो एक तो बहुत ज़्यादा प्राइसी हो जाता है, साथ ही साथ वो एक महीने से पहले ही फेड आउट हो जाता है एंड आपके बाल जल्दी डैमेज होने लग जाते हैं। उस डैमेज को रोकने के लिए पार्लर वाले आपको अलग से शैम्पू कंडीशनर सजेस्ट करते हैं कि वो अप्लाई कीजिए तो आपका हेयर कलर लॉन्ग टाइम तक टिका रहेगा एंड आपका जो हेयर कलर है वो फेड आउट नहीं होगा जल्दी। एंड आप इजीली घर पे vasmol को यूज़ कर सकते हैं क्योंकि vasmol में सिर्फ सिंगल बॉटल आता है, के अंदर लिक्विड होता है, वो लिक्विड ही हमारा हेयर कलर होता है। आपको अलग से कोई मैनुअल इंस्ट्रक्शन पढ़ के hair colour को रेडी नहीं करना पड़ता है। जो अदर ब्रांड्स करते हैं कि वो अपना डेवलपर क्रीम सारा पैकेट पैकेट करके अपना एक पैकेट में भर देते हैं एंड आपको बोलते हैं कि जब भी आपको हेयर कलर करना होगा आपको मिक्स करके प्रिपेयर करना होगा, उसके बाद अप्लाई करना होगा। लेकिन ये झंझट जो है vasmol के साथ नहीं होता है, ये खुद ही लिक्विड बन के आता है एंड आपको just as a oil apply करना होता है। एज अ ऑयल में क्यों बोल रही हूँ, अब ये मेरी जो बात है आप सब गलत पकड़ लेंगे, सब सोचेंगे कि vasmol ऑयल है। vasmol ऑयल नहीं है, ये अलग इसलिए है क्योंकि ये खुद पूरा एक लिक्विड का बॉटल है एंड इसको जैसे आप ऑयल अप्लाई करते हैं वैसे ही इसको अप्लाई करना है, लेकिन ये ऑयल नहीं है, ना ही इसको किसी ऑयल के साथ मिक्स करना होता है। बहुत सारे कन्फ्यूजन्स आप में से क्रिएट होकर रखे, बहुत सारे बोलते हैं कि मैं तो इसे रात भर लगा के सो जाता हूँ एंड अगले दिन मेरे बाल काले हो जाते हैं एंड मेरे हेयर बिल्कुल अच्छे हैं। बहुत सारे लोगों ने vasmol को ख़राब बोला है क्योंकि इसने रिएक्शन करके जो है साइड इफ़ेक्ट पहुंचाया है, एलर्जी पहुंचाया है। एंड बहुत सारे लोगों ने बताया कि ये मेरे लिए बहुत अच्छा है, मैं इसे रेगुलर अप्लाई करती हूँ, करता हूँ एंड मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। कोई भी प्रोडक्ट आपके ऊपर सूट करेगा नहीं करेगा ये किसी को भी नहीं पता है। आप पैच टेस्ट ज़रूर कर लिया कीजिए, चाहे आप कोई क्रीम लगा रहे हो या फिर हेयर कलर या शैम्पू लगा रहे हैं। पैच टेस्ट करने के बाद अगर आपको कोई एलर्जी रिएक्शन नहीं होता है then only you can proceed the process, यानी कि आप हेयर कलर लगा सकते हैं पूरे अपने बालों में तो आपको कोई रिएक्शन नहीं पहुंचाएगा। बहुत सारे लोग पैच टेस्ट नहीं करके जो है प्रोडक्ट को डायरेक्टली अप्लाई कर लेते हैं अपने स्कैल्प में, स्किन में, इससे उनको एलर्जी रिएक्शन हो जाता है, फिर वो प्रोडक्ट को ही बदनाम करते हैं। देखिए, एक प्रोडक्ट बनाया जाता है ओवरऑल बेसिस के ऊपर, यानी कि मैक्सिमम लोगों को कितना फ़ायदा पहुंच रहा है उसके ऊपर डिपेंड करके प्रोडक्ट बनाया जाता है। दस में से किसी एक को अगर एलर्जी रिएक्शन होता है तो उसके चलते प्रोडक्ट बंद नहीं हो सकता है, क्योंकि बाकी नौ लोगों को वो बेनिफिट नहीं मिल रहा है किसी एक के चलते। तो हो सकता है अगर आपको एलर्जी रिएक्शन हो रहा है तो मे बी आपके बॉडी वो जो है सहन नहीं कर पाएगा वो प्रोडक्ट। तो डेफिनेटली पैच टेस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है एंड पैच टेस्ट करने के बाद ही आप कोई प्रोडक्ट इस्तेमाल किया कीजिएगा तो आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा, ठीक है। तो अगर vasmol की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, that is कि ये कितना दिन तक बालों को काला करके रखता है। vasmol एक लॉन्ग टाइम तक आपके बालों को काला करके रखेगा, जिसको हम परमानेंट हेयर कलर भी बोल सकते हैं, क्योंकि एक महीने से दो महीने तक आपके बालों को ईजिली काला करके रखता है। ना किसी किसी के बाल काले नहीं हो पाते हैं तो मैं उनको सजेस्ट करती हूँ कि आप फिर से दोबारा अगले दिन ज़रूर vasmol लगाइए, इससे क्या होगा कि आपके बाल काले हो जाएंगे। मैंने भी जब पहले vasmol यूज़ किया था तो मुझे कोई भी रिजल्ट नहीं मिला था। मैंने क्या किया, मैंने अगले दिन फिर से vasmol यूज़ किया तो मेरे बाल काले हो गए, क्योंकि इसे सूट कराना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब तक ये आपके बालों में सूट नहीं करेगा तब तक आपके बाल काले नहीं हो पाएंगे। तो आप अगर आपके बाल काले नहीं हो रहे तो नेक्स्ट डे आपको फिर से vasmol लगाने की ज़रूरत है। vasmol लगाने के बाद तीन घंटा रखना है, उसके बाद ही हेयर वॉश करना है। हेयर वॉश करने के बाद आपके बाल सफ़ेद ही रहेंगे।
क्योंकि वो ऑक्सीजन लेके बाल काला करेगा। हेयर वॉश के बाद जब आप धीरे धीरे बाल सुखाएंगे, ऑक्सीजन मिलेगा, तब जाके आपके बाल काले होंगे। तो vasmol एक डिफरेंट ही प्रोडक्ट है, इसका पूरा फॉर्मुलेशन, इसका लिक्विड पूरा डिफरेंट है, इसका प्रोसेस डिफरेंट है एंड इसका कलर करने का भी प्रोसेस बिल्कुल ही डिफरेंट है, इसलिए इसे डिफरेंट माना जाता है। एंड बहुत सारे लोग इसको लेकर बहुत सारे दुविधा में पड़ते हैं, क्वेरीज उनके पास होती है, तो उनको सॉल्व करने के लिए मैं तो हूँ ही बैठी, हमेशा आपकी क्वेरीज लेके इधर चर्चा करती रहती हूँ कि ये किया कीजिए, वो किया कीजिए। अगर फिर भी आपके पास कोई भी क्वेश्चन है जो छूट गई होगी तो ज़रूर कमेंट करके बताएं। मैंने रिसेंटली एक वीडियो देखी थी जिसमें से एक जो है जिन्होंने लगाई थी vasmol, उन्होंने इतने बड़े बड़े एलर्जी रिएक्शन हो गए थे, तो वो बोल रहे थे कि ये vasmol अच्छा नहीं है, ये नहीं है। मैं सिंपली बोल रही हूँ कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट नया इस्तेमाल कर रहे हैं अपने स्किन में, हेयर में, पैच टेस्ट ज़रूर किया कीजिए, वरना बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट आ सकता है। नेक्स्ट बात है कि vasmol को कितने एज तक लगा सकते हैं। देखिए vasmol लगाने का जो एज है दैट इज़ प्लस फिफ्टीन। अगर आप फिफ्टीन से पहले अगर आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो आप इमीडिएटली डॉक्टर को दिखाएं, तो वो डर्मेटोलॉजिस्ट हो सकता है, होम्योपैथी हो सकता है, किसी को आप दिखा सकते हैं एंड वो आपको दवाई देंगे, क्योंकि हमारे बॉडी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स चलती रहती है रेगुलर। तो इस प्रॉब्लम की वजह से हमारे बॉडी में सिम्टम्स दिखाई देती है, जिस सिम्टम्स को देखकर हम समझ सकते हैं कि हमारे बॉडी में कुछ प्रॉब्लम चल रही है। तो अगर आपके बाल जो है प्रीमेच्योर एजिंग से ग्रे हो रहा है, यानी कि बाल बहुत जल्दी सफ़ेद हो रहे हैं वक्त से पहले, मतलब कि आपके बॉडी में कुछ प्रॉब्लम होगा, उस प्रॉब्लम को ठीक करने के बाद ही आपके सफ़ेद बाल ठीक होंगे। आई सजेस्ट कि अगर आपकी एज ग्यारह से बारह साल है, अगर आपको सफ़ेद बाल के प्रॉब्लम है तो definitely go to doctor and never use hair colour at that age. उस टाइम पे हेयर कलर यूज़ करेंगे तो बहुत ही नुकसान पहुंच सकता है आपके बालों में। हेयर कलर एक एडल्ट प्रोडक्ट है, ये एडल्ट लोगों को सूट करता है क्योंकि तब तक उनकी स्किन, उनकी हेयर उतना स्ट्रांग बन जाती है केमिकल्स या हेयर कलर में जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनको सहने के लिए। बच्चों में यानी कि अंडर एज फिफ्टीन में उतना स्किन डेवलपमेंट मोड में होता है, स्किन डेवलप हो रही होती है, बाल डेवलप हो रहे होते हैं, तो उस समय हेयर कलर जैसी प्रोडक्ट लगाएंगे तो बाल डैमेज हो सकते हैं। तो डेफिनेटली अगर आपकी एज पंद्रह से सोलह है तो अभी तो ही आप इस्तेमाल करें, वरना उसके नीचे इस्तेमाल ना करें, ठीक है ना। तो मैंने सारे क्वेरीज आपके सॉल्व कर दिए इस वीडियो में। थोड़ी सी लंबी हो गई है बिकॉज एक प्रोडक्ट इस्तेमाल करें उसके बारे में जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। फिर भी अगर कोई क्वेश्चन होगा तो ज़रूर कमेंट करके बताइए। In my next video I will share with you good hair colour products and also different videos. Even आपको तो सिर्फ अपने बालों के लिए प्रॉब्लम नहीं है, आपके स्किन में भी प्रॉब्लम होती है, तो हर तरह के वीडियो मैंने बना के रखी है, जाके चेकआउट करो अभी के अभी। एंड अगर vasmol कैसे अप्लाई करते हैं नहीं देखा है तो वो वाला वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, आई बटन पे होगा, ज़रूर चेकआउट कर लेना। Thank you so much guys, मिलते हैं अगले वीडियो में।